नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आपको बता दें कि Uttar Pradesh में चार चरणों के मतदान संपन्न हो चुके हैं और तीन चरणों के मतदान होने वाले हैं। ऐसे में अमेठी में देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi जी ने जनसभा को संबोधित किया और इस दौरान प्रधानमंत्री Narendra Modi जी ने चौथे चार चरण के हुए मतदानों को लेकर साथ ही साथ Samajwadi Party पर अपना निशाना साधा और टिप्पणी की। क्या कुछ कहा देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi जी ने? बता दें कि देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi जी ने कहा कि Uttar Pradesh में चार चरणों के मतदान संपन्न हो चुके हैं और चारों ही चरणों में लोगों ने एकजुट होकर BJP को वोट डाले हैं और अपना आशीर्वाद दिया है। जो घोर परिवारवादी सोच रहे हैं कि यूपी के लोग बढ़ जाएंगे, बिखर जाएंगे, देश हित को भूल जाएंगे, उन सबको सारे गणित जो है इस वक्त उल्टे पड़ गए हैं। इसके बाद आपको बता दें कि देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi जी ने आगे कहा कि परिवारवादी लोग सत्ता के में इसीलिए आना चाहते हैं ताकि अपने और अपने परिवार का जो ताकत है, जो पोस्ट है, उसे बढ़ाया जा सके और राजा महाराजा की तरह आप पर राज कर सके। हमें किसी ताकत के लिए, सत्ता के लिए आप लोगों के साथ नहीं आना। ना हमारी ताकत कोई बाहुबली या माफिया है, हमारी ताकत Uttar Pradesh की जनता है, जिसे हम बहुत स्नेह करते हैं और चाहते हैं कि वो भी अपना आशीर्वाद हम पर बनाए रखे। वहीं आपको बता दें कि प्रधानमंत्री Narendra Modi जी ने इस दौरान वैक्सीन को लेकर भी टिप्पणी की। उन्होंने कहा कि ये परिवारवादी सरकार में होते तो सारी लाइनें तोड़कर खुद सबसे पहले वैक्सीन लगाते। मैंने भी वैक्सीन तब लगवाई जब नियम से मेरा नंबर आया। मेरी माँ सौ वर्ष की है, मेरी माँ ने भी लाइन लगाकर जो है वैक्सीन लगाई, उन्होंने भी लाइन नहीं तोड़ी। जब उनका नंबर आया तभी मेरी माँ ने भी वैक्सीन लगाई थी। साथ ही प्रधानमंत्री Narendra Modi जी ने आगे कहा कि चुनावी दुनिया में आने के बाद जिस तरह Uttar Pradesh ने मुझे अपना बना लिया, माँ गंगा ने जिस पर स्नेह, जिस तरीके से मेरे पर स्नेह वर्षा की है, आप लोगों ने मुझे गले लगाया है, इससे बड़ा जीवन में कोई भी सौभाग्य नहीं हो सकता। आपने यह स्नेह आशीर्वाद मेरे जीवन की बहुत बड़ी पूंजी है। तो आप देख सकते हैं देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi जी अमेठी में जनसभा को संबोधित कर रहे थे और इस दौरान वो लोगों से बातचीत करते हुए उन्होंने इतनी सारी जो टिप्पणी है उन्होंने की। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि छप्पन निर्दोष लोगों को बम धमाके में मारने वाले अड़तीस आतंकवादियों को गुजरात की अदालत ने फांसी की सजा सुनाई है, लेकिन वोट बैंक के डर से इन पार्टियों ने अदालत के फैसले का स्वागत करने तक की भी हिम्मत नहीं दिखाई। उनके मुंह पर उस वक्त भी ताले लगे नजर आए। तो ऐसे में आपने देखा कि किस तरीके से अमेठी में Uttar Pradesh की जनता से वार्ता करने के दौरान, संबोधन के दौरान जो है देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi जी ये बात कहते नजर आए कि किस तरीके से Uttar Pradesh की जनता ने वोट के माध्यम से अपना आशीर्वाद भाजपा को दिया है। और यहाँ पर वो ये भी कहते नजर आए कि भाजपा का बहुत ही बेहतरीन प्रदर्शन रहा है। लगातार बता दें कि पीएम Modi जब भी जनसभा को संबोधित करते हैं इस दौरान वो यही कहते नजर आते हैं और BJP की जीत का दावा करते नजर आते हैं। वहीं एक तरफ जनसभाओं को संबोधित करने के दौरान पीएम Modi इस तरीके से लोगों का उत्साह बढ़ाते हैं, लोगों को जो है वोट देने की अपील करते हैं, तो वहीं दूसरी तरफ Samajwadi Party के हालात तो काफी ज्यादा खराब है। Samajwadi Party के जो नेता और प्रत्याशी जो जमीन पर जाते हैं, लोगों से बात करते हैं, उस दौरान भी ऐसी आपत्तिजनक टिप्पणी करते हैं जिसे सुनकर आप सन्न रह जाएंगे। और ऐसा ही एक और मामला इस वक्त निकलकर सामने आया है, जहां पर Uttar Pradesh विधानसभा, जहां पर आपको बता दें कि रायबरेली के सपा उम्मीदवार ने ऐसा ही एक बयान दिया है जिसके कारण बहुत ही ज्यादा विवाद हो रहा है। और विवाद होने के बाद जिस तरीके से विवाद इस बयान पर उनके बढ़ता गया, तो उसके बाद पार्टी को आगे आके सफाई देनी पड़ी। आखिर क्या था वो बयान और उस बयान की सफाई में पार्टी की तरफ से क्या कुछ कहा गया, इसके बारे में भी हम आपको जरा विस्तार से बता देते हैं। बता दें कि Samajwadi Party के उम्मीदवार आरपी यादव ने आपत्तिजनक बयान देते हुए कह दिया कि सूबे में सपा की सरकार बनी तो पता ही नहीं चलेगा कि स्वर्ण कहाँ चले गए। यहाँ पर स्वर्ण का से जो तात्पर्य होता है, आपको बता दें कि जो भी भूमिहार ब्राह्मण होते हैं उनके लिए स्वर्ण टर्म का जो इस्तेमाल किया जाता है। तो ऐसे में आप समझ पा रहे होंगे कि किसके बारे में ये कहा जा रहा है। तो ऐसे में उन्होंने कहा कि रायबरेली में एक नुक्कड़ सभा के दौरान आरपी यादव ने कहा, जब से योगी सरकार आई है, जब से योगी बाबा की सरकार है, तब से बताओ स्वर्णों का बोलबाला है या नहीं। अगर सपा की सरकार आती है तो स्वर्णों का पता भी नहीं चलेगा कि वे कहाँ चले गए। सपा उम्मीदवार के इस बयान पर विवाद बढ़ने लगा तो पार्टी को इसे देखते हुए सफाई भी देनी पड़ी कि इतनी बड़ी टिप्पणी वो कैसे सार्वजनिक तौर पर कर सकते हैं। रायबरेली में सपा के प्रवक्ता ने आरपी यादव के बयान पर सफाई देते हुए कही कि उन्होंने स्वर्ण नहीं, उन्होंने सांड कहा था। उन्होंने कहा कि गलत आरोप लगाया गया है और इसे मुद्दा बनाया जा रहा है। इसके अलावा Samajwadi Party ने चुनाव आयोग से गलत प्रचार करने वाले के खिलाफ जो है, गलत प्रचार करने वाले के खिलाफ सख्त कड़े निर्देश जो है जारी करने की बात कही और उनके खिलाफ कार्रवाई करने की भी मांग की। वहीं Samajwadi Party के प्रवक्ता का ये कहना था कि इस बयान को तोड़ा मोड़ा गया है और इस पर उन्होंने इल्जाम लगाया। उन्होंने कहा कि भाजपा उम्मीदवार अदिति सिंह द्वारा दुष्प्रचारित किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि पूरा Uttar Pradesh आज सांड से परेशान है, किसान भी सांड से परेशान है। आरपी यादव ने सांड की बात कही थी, लेकिन भाजपा ने इसे गलत तरीके से लिया है, दुष्प्रचारित कर रही है। बता दें कि रायबरेली से भाजपा के अदिति सिंह को टिकट दिया है और ऐसे में उनका यह कहना है कि जो है वोट बैंक की राजनीति करते के तहत वोट जीतने के लिए जो अदिति है वो इस तरीके से दुष्प्रचार कर रही है और सांड को स्वर्ण बता रही है। बता दें कि अदिति सिंह Congress का दामन छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गई थी और पिछले विधानसभा चुनाव में अदिति सिंह Congress से टिकट चुनकर आई थी और बाद में बाहुबली Akhilesh Yadav ने 2017 के चुनाव से पहले Congress में शामिल करवाते हुए बेटी अदिति सिंह को अपनी राजनीतिक विरासत सौंप दी थी। अदिति अब की भाजपा के टिकट पर चुनाव मैदान में है और ऐसे में आप देख सकते हैं कि एक तरफ देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi जी हैं जो जो फील्ड में जब जाते हैं तो बात करते हैं किस तरीके से जनता का कल्याण हो सकता है, सारी चीजें हो सकती है, किस तरीके से आगे बढ़ेगा Uttar Pradesh, किस तरीके से Uttar Pradesh में वैक्सीन को लेकर वो बात करते नजर आते हैं, जिस तरीके से कई सारे निर्णय लिए गए हैं जिससे Uttar Pradesh की जनता का कल्याण हुआ है उसकी बातें करते नजर आते हैं। Uttar Pradesh में क्या कुछ माहौल चल रहा है उसकी बातें करते नजर आते हैं, किस तरीके से Uttar Pradesh की जनता बढ़ जाएगी ऐसी सोच रखने वाले के ऊपर करारा तमाचा लगा है, ऐसी टिप्पणी करते ऐसी बातें करते नजर आते। तो वहीं दूसरी तरफ Samajwadi Party के तरफ से एक के बाद एक कई सारे आपत्तिजनक बयान और टिप्पणियां सामने निकल कर आई है। अभी स्वर्ण कहीं पता नहीं चलेंगे इस तरीके के बयान है। इससे पहले कि पत्नी के ऊपर जो है उसके ऊपर टिप्पणी की जा रही थी, सुंदरकांड को लेकर गलत टिप्पणी की जा रही थी और कई सारे जो है इस तरीके के आपत्तिजनक बयान जो है सुनने के लिए आते हैं, जो कि समाजवादी की पार्टी के नेता और प्रत्याशी जो है आए दिन जो है करते रहते हैं, टिप्पणी बोलते रहते हैं। अब ऐसे में आप देख सकते हैं कि चार चरण के मतदान संपन्न हो चुके हैं। लगातार Samajwadi Party कहिए या Uttar Pradesh में BJP कहिए, दोनों ही अपने तरफ से जीत का जो दावा है वो करती नजर आती है। और ऐसे में अब भाजपा की तरफ से अमेठी में जनसभा को संबोधित करने के दौरान देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi जी ने भी ये बात कही कि Uttar Pradesh चुनाव में चार चरणों के मतदान संपन्न हो चुके हैं और चारों ही चरणों में लोगों ने एकजुट होकर भाजपा को अपना आशीर्वाद दिया है, जो कि घोर परिवारवादी सोच रहे थे कि Uttar Pradesh के लोग बट जाएंगे, बिखर जाएंगे, देश हित को भूल जाएंगे, उन सबके सारे गणित उल्टे पड़ गए हैं। तो ऐसे में लगातार Samajwadi Party हो, BJP हो, सब अपनी जीत का दाव ठोक रही है और जीत किसकी होगी ये फैसला तो दस मार्च को ही सामने आएगा। Uttar Pradesh में सात चरणों में चुनाव जो है संपन्न होने वाले हैं, चार चरणों के मतदान संपन्न हो चुके हैं और तीन चरणों के मतदान बाकी है जो आने वाले वक्त के साथ देखने के लिए मिलेंगे। और सातों चरणों के जो, जो मतदान है उसके समाप्त हो जाने के बाद दस मार्च को रिजल्ट आएगा और उसी में ये साफ हो जाएगा कि आखिर इस बार जो है किसके हाथ Uttar Pradesh की सत्ता लगी है। लेकिन इससे पहले जितनी भी पार्टियां हैं मैदान में इस वक्त सभी अपनी अपनी जीत के दाव ठोक रही है। इनके दावों में कितनी सच्चाई है इस बात का भी पता दस मार्च को लग जाएगा। तो ऐसे में आपने पूरा मुद्दा जाना कि किस तरीके से देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi अमेठी में जनसभा को संबोधित कर रहे थे और संबोधन के दौरान जो है वो बता रहे थे कि किस तरीके से Uttar Pradesh की जनता ने भाजपा को अपना आशीर्वाद दिया है। तो वहीं दूसरी तरफ Samajwadi Party के नेता प्रत्याशी उम्मीदवार जो इस तरीके की अभद्र टिप्पणियां करते नजर आ रहे हैं। तो ऐसे में इन दोनों को लेकर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं।